क्या आपके साथ ऐसा हो रहा है? अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है तो समझो आपके साथ कोई शक्ती चल नहीं है और ये सक्ती कैसी है? आपके घर की है, की बाहर की है, खराब है, की अच्छी है, भूत है, की प्रेथ है, यच्छ है, की गंधर्व है, देव है, की देवी है, ये कैसे पता चले, मैं बताऊंगा आपको, कभी-कभी आप जब एकांत में कहीं पैदल चलते हैं, या एकांत में बैठते हैं, तो आपको तीन अनभव होते हैं, अगर, तो समझ जाईए आपके साथ, कोई न कोई है, तो चली मैं बताता हैं, वो तीन अनभव कांसे हैं, बोल ये जये श्री राम, भारत मता की जये, सर पर्थम, अगर आप पैदल कहीं जा रहे हैं, रात को, आपको ऐसा लगे कि अचानक से कोई खुश्बू निकल गए, या बैड स्मेल निकल गए, या लगे पीछे कोई चल लहा है, या कोई एनिमल्स चल लहा है, तो अगर जानवर लगे कि कोई कुटा आगे चल लहा है, अगर अचानक खुश्बू आना चालूग हो जाए, तो समझ जाए, आपके साथ कोई द्यवी शक्ति चल रही है आप सोते हैं सोते सोते आपको कभी लगता है किसी ने आवाज दी आप उठ जाते हैं लगता है ना किसी ने दर्वाजा करें खटकट अलो जो इस टाइप की आवाज किसी ने आवाज दी की लिया रही है ऐसी आवाज के अगर आप उठ जा रहे हैं तो आपके पित्र बहुत पीड़ा में आपको घर से निकलते हैं बड़े जोस के साथ कि मैं आज यह काम करूंग कि एम मैं करके ही लोटूंगा निकलते आधी रास्ते में आपका मूड चेंज हो जाता है आप कहते हैं चूड़ो आपने ही जाएंगे हो सकता ऐसे हो जाए हो सकता वैसे हो जाएं लाट आते हैं तो समझे आपको किसी ने फसाद या पच्छा आप अपने कार में आप अपन दिया गया है ऐसी नकारात्मक्सक्तियों को जो आपको आगे बढ़ने से हमेशा रोग दी अगर आप कहीं कारकरम के लिए किसी इंपॉर्टन काम के लिए कि घर से निकलते हैं ऑ निकलते हैं आपको बार-बार कभी ऐसल रही है बार-बार कई बार इसा हो चोग नूटिस करें कि आपको लगता है कि हाँ वाशरी मुझे जाना बहुत किसके फ्रेश होना लहाए है तो समझ जायेगा कि जिस जगे आपका घर है बनाया है उस जखे तीमक या नेवले या सेही का या कब्र ये जरूर रहा होगा और उसके प्रभाव से वहां पर कुछ पंचकी सक्तियां रहती पंचकी होती है जो बच्चे च्छटे दिन मर जाते हैं सौर में मर जाते हैं वो बच्चे तो यह कारां अप इनमें से जो आपको लगे कि जो सही चीछ चले उसको रहने दीजिए जैसे लगे कि हां ऐसा मेरे साथ हो रहा गलत हो रहा तो आपको क्या करना है हींग वाती हींग हींग मंगलवार वले दिन पानी में डाल कर थोड़ी से उससे असनान करना चालू कर दो पांच मंगलवार कर दो आकि ये समस्या स्वता ही दूर हो जाएगी और चलते चलाते एक छोटा सुपाई बता रहा हूं जो लोग बहुत घबड़ाते बहुत डरते हैं वो अरंड के बीच मंगलवार को काले धागे में पिरो कर गले में पहन ले चौबिस गंटे बाद बताना भईया तुम्हारा डर कहा गया बहुत तुम्हारी घबरहाट जो जो बताना